खामा गणी केम चो दोस्तों आप सबको तो पता ही है कि अगर अब आपको PTM एप से अगर आपको PTM वालेट में पैसा लोड करना है तो भाई वहाँ पे आपको अगर क्रेडिट काड़ से वो पैसा लोड करना हो तो आपको 2% के एक्स्ट्रा चार्जिस पे करने पड़ते हैं तो बेसिकली अगर आपको एक थाउजन रूपीज विगा को PTM वालेट में एड करना है अपने क्रेडिट काड़ से तो आपको वहाँ पे 20 रूपीज का एक्स्ट्रा चार्ज लगेगा 10,000 एड करने चाहोगे तो 200 रूपे का एक्स्ट्रा चार्ज लगेगा तो यह 2% तो दोस्तों आगे चलते हैं मेरे सीरे मुबाइल फोन की स्क्रीन पे और आपको इसकी जो भी यह सारे तरीके हैं बता देता हूँ ठीक है तब तक आप से वितना कीजिए कि आप सबसे पहले मेरी इस चले को कर दीजिए सब्सक्राइब इस वीडियो को लाइक ज़रूर है चलिए शुरू करते हैं ओके तो अब यह मेरा मुबाइल फोन इसमें यह देखिए मैंने पेटियम का अप्लिकेशन ओलेडी जो हैं लॉगिन वगेरा सब करके रखा है अब मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ कि जैसे कि पेटियम अप्लिकेशन ओपन करते ही यह हमे पेटियम वालेट में एड मनी मैं आपको सबसे पहले यह तो बता दूँ कि यह चार्जिस वाला जो सेक्शन है यह दिखता कैसा है ठीक है वह पॉपक कैसा दिखता है तो यहां मेरे पेटियम वालेट में अभी तक एक रूपया है तो हम यहाँ पर थाउजन रूपीज को क कर दूँगा प्रोसीड इस पर क्लिक करिया है अब यह चला है नेक्स पेज पर हमें बताता है कि अगर मैं किसी भी में करता हूं तो ऑफिसली मुझे कोई चार्ज नहीं है बट यह जो क्रेडिट कार्ड है अब इसको मैंने कर दिया सिलेक्ट अब यहां पर मैं चलो कोई भ 2% is applicable on adding money using credit card यहां पर लिखा है कि 2% charges applicable for this credit card as we pay up to 2.65% charges to your credit card कम दी तो बेसिकली यहां पर पे पेटेम हमें यह बता रहा है कि हम आपसे 2% का जो चार्ज है वो कर रहे है यह nominal charge बाकि हम आपकी credit card companies को 2.65% तक का चार्ज देते हैं that is why हम यह चार्ज कर रहे हैं अब देख सकत यहां पर लिखा है कि add money में 1000 रुपिया charges मुझे 2% के इसाफ से लगेगा तो वो 20 रुपीज एक्स्ट्रा तो मुझे अपने credit card से अभी के अभी 1020 रुपिया दीना पड़ेगा अब obviously मैं यह नहीं चाहूँगा नहीं तो हर बार अगर मैं यह हैं वैसी 1000 रुपिया एड करो और मुझे 2-2% का charge लगया तो कितना महेंगा पड़ जाएगा तो अब चलते हैं इसके solution के तरफ तो अब आपको पैसा free में एड करना है अपने wallet में तो आपको बस simply क्या करना है कि आपको Zomato app को सबसे पहले कर देना है install इसको आप install करने के बाद आप login वगेरा कल दीजिए registration कल दीजिए ध्यान यह रखेगा कि Zomato app में जो आप login या registration करोगे तो आपका जो email ID और mobile number है वो जो आपने Paytm में दे रखा है वो आप same दीजिए इसका कारण यही है कि जब भ नहीं होती फिर यह सब होने के बाद हम Zomato app को open करेंगे और कुछ इस तरीके साथ को इसकी homes के लिए नजर आएगी ठीक है फिर यहाँ पर आपको प्रोफाइल में आना है प्रोफाइल में आते ही आपको यहाँ पे यह payments दिखता है तो यह payments में आप यहाँ पे करोगे click यहा यहाँ पे आपको यह जो सारे आपको options मिलते हैं ऐसे ही आपको Paytm का भी option है यहाँ पे आपको wallet को सबसे पहले link कर देना है the moment आपने link कर दिया होगा तो यह जैसे मेरे Paytm wallet का एक रुपे का भी balance बता रहा है वैसे ही आपको भी बताएगा ठीक है जो भी balance है वह अंदर अगर मैं यहाँ से चाता हूँ कि मुझे 1000 रुपे add करने है तो बस कुछ इस तरीके से मैंने यह किया link दिया फिर मैं proceed to add money पे करूँगा click अब यहाँ पे आप देख सकते हो मुझे कोई भी तरीकी का फिलहाल pop-up नहीं आया कि मुझे कोई extra charge देना है ठीक है अब यहाँ पे मैं सबसे पहले CVV एंटर करके फिर OTP एंटर करके आपको बता देता हूँ कि देखिए मेरा wallet कैसे charge हो गया तो अब यह मुझे OTP आ चुका है अब यही OTP देखिए मैं करता हूँ submit the moment मैंने यह कर दिया अब यह verify कर रहा है इसी OTP को and यह आप देख सकते हो wow मेरे Paytm wallet में क्रोस चेक करने है चलो यहां से हम आ गए वापस Paytm के application में and इसी के बाद मैं Paytm wallet में add money फिर से करता हूँ click अब देख सकते हो यह 1001 रूपीज का balance आ चुका है दोस्तों काफी simple है right बट यह बहुत ही mind-blowing चीज़ है क्योंकि आप एक चीज समझे के Paytm आपको तब चार्ज करते हो तब और एक चीज है कि यह सेम जो solution है यह Zomato के साथ Uber app पे भी काम करता है मैंने Uber पे personally and practically try किया है yes it works on that also तो दोस्तों बस यह है इस वीडियो में अब आप मिलेंगे मेरे अगले वीडियो में तब तक के लिए बाई अच्छ करते है अच्छ करते है आप पाई